हेलो फ्रेंड, स्वागत है मेरे कुकिंग ब्लॉग में। फ्रेंड, आज मैं बनाने वाली हूँ Ber Ka Chatpata Recipe। चलिए चलते हैं बेर तोड़ने। तो हम आ गए हैं बेर तोड़ने। तो देख सकते हैं कितना ऊपर ऊपर लगा है बेर, तो इसको तोड़ लेते हैं। चैनल में नए होंगे तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा। बने रहिए वीडियो के एंड तक। तो हम इतने सारे बेर को तोड़ लिए हैं। अब इसको उठा लेते हैं एक टोकनी में। ये मीठा वाला बेर है। ये बेर खाने में बहुत ही अच्छा लगता है। मीडियम साइज़ का है, खूब बड़ा बड़ा नहीं है। तो हम इस तरह से बीन लेते हैं सभी को। ये अभी खूब पका नहीं है, हमें इसी तरह का बेर चाहिए जो कि थोड़ा कच्चा कच्चा हो। ये हमारी बाड़ी का बेर है, बहुत ही मीठा लगता है। तो हम सभी को इस तरह से बीन लिए हैं। अब इसको बनाने के लिए हमें चाहिए धनिया पत्ती। तो चलिए चलते हैं धनिया पत्ती तोड़ने। तो ये है धनिया पत्ती, तो हम इसको तोड़ लेते हैं। ज़्यादा नहीं चाहिए, थोड़ा सा चाहिए। तो हम इतने सारे धनिया पत्ती को तोड़ लिए हैं। और अब तोड़ेंगे हरी मिर्ची तीन चार। तो हम मिर्ची को भी तोड़ लिए हैं। और अब तोड़ेंगे लहसुन पत्ती। तो तीन चार पत्ती लहसुन पत्ती भी तोड़ लेते हैं। तो हम सभी चीज़ों को तोड़ लिए हैं। अब चलिए बनाते हैं। तो सभी को साफ पानी से धुल लेते हैं। तो हम धनिया पत्ती, लहसुन पत्ती और हरी मिर्ची को धुल लेते हैं। और अब सभी बेर को भी धुल लेते हैं। तो हम धुल लिए हैं सभी को साफ पानी से। हम इसे देसी स्टाइल में बनाएंगे। तो इसे बनाने के लिए हम सिलबट्टे का उपयोग करेंगे। और जो बेर का डंठल होता है उसको तोड़ लेते हैं इस तरह से। और बेर को सिलबट्टे में रखकर इसको कूच लेते हैं थोड़ा-थोड़ा। तो देख सकते हैं हम इस तरह से कूच लेते हैं सभी बेर को। तो हम सभी बेर को कूच लिए हैं।
और अब सिलबट्टे में हरी धनिया पत्ती, लहसुन पत्ती, हरी मिर्च और स्वाद अनुसार नमक को पीसेंगे। तो हम इस तरह से सिलबट्टे में सभी को पीस लेते हैं। तो हम इस तरह से सभी को पीस लिए हैं और पीसे हुए मसाले को बैर में ऐड कर लेते हैं और थोड़ा सा चाट मसाला भी ऐड कर लेते हैं और आधा चम्मच सरसों का तेल ऐड कर लेते हैं। मसाले को सिलबट्टे में पीसने से बैर काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। और सभी को इस तरह से हाथों से मिक्स कर लेंगे। तो देख सकते हैं हमारे Ber Ka Chatpata Recipe बन के तैयार है। हम लोग गांव में इसी तरह से बना के खाते हैं। आप लोग किस तरह से खाते हैं कमेंट में ज़रूर बताइएगा। और आप सबको बैर की रेसिपी कैसी लगी, पसंद आई तो लाइक एंड सब्सक्राइब ज़रूर कर दीजिएगा।